हेलो फ्रेंड्स, welcome back. स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि कौन सा डाटा आ रहा है। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं कि 25 January 2024 को, यानी कि थर्सडे को कौन सा डाटा आ रहा है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट डाटा यहाँ पर थर्सडे को भी आ रहा है और जो सबसे पहला डाटा यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है वो यहाँ पर 6:45 पीएम पर आ रहा है शाम को, और E U R U S D पर उसका इम्पैक्ट पड़ेगा क्योंकि यूरोप का काफ़ी इंपॉर्टेंट डाटा आ रहा है और यूरोप का डिपॉजिट फैसिलिटी रेट का डाटा आ रहा है। ये पिछली बार फोर था और इस बार भी फोर रहने की उम्मीद है। अगर इतने का इतना ही रहता है तो E U R U S D नीचे की ओर को जा सकता है, लेकिन अगर ये ज़्यादा आता है इससे तो E U R U S D ऊपर हो जाएगा, कम आता है इससे तो नीचे को जाएगा। तो यहाँ पर नेक्स्ट जो डाटा यहाँ पर आ रहा है वो अभी 6:45 पी एम पर आ ही आ रहा है और ये भी E U R U S D के ऊपर ही इम्पैक्ट डालने वाला है क्योंकि उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट डाटा आ रहा है। जो यूरोपियन सेंट्रल बैंक है ई सी बी, उसका इंटरेस्ट रेट का डिसीज़न यहाँ पर आ रहा है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट डाटा होता है। जैसे सी पी आई का डाटा बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वैसे ही इंटरेस्ट रेट का डाटा होता है क्योंकि सी पी आई के बेसिस पर ही इंटरेस्ट रेट का डिसीजन लिया जाता है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट डाटा होता है और बहुत बढ़िया मूव ये हमें यहाँ पर देखने को ज़रूर मिलेगा हमें, और इसके ऊपर आप ज़रूर नज़र रखिए, आपको यहाँ पे बहुत अच्छा मूव देखने को मिलेगा। नेक्स्ट जो डाटा आ रहा है उसको बताने से पहले मैं बता दूँ कि हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसे अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो वहाँ पर हम आपको इसका अपडेशन देते रहते हैं, तो आप उसे भी ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा और साथ ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे ऊपर आपको forex trading अकाउंट Exness पर ओपन करने का लिंक भी है। उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप सीधा Exness के वेबसाइट पर चले जाएंगे और वहां पर आप अपना वो अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और साथ ही वीडियो में मैंने यहाँ पर आई बटन में वीडियोस भी बना रखी हैं, या फिर आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबसे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो वहाँ पर भी आपको वीडियोस के लिंक मिल जाएंगे। उनमें बता रखा है कि Exness पर आप कैसे अकाउंट ओपन कर सकते हैं, कैसे मनी ऐड कर सकते हैं, कैसे विड्रॉ कर सकते हैं। सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है, दुनिया का सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला प्लेटफॉर्म है और सबसे ज़्यादा भरोसेमंद प्लेटफॉर्म है। मैं भी सालों से इसी का ही यूज़ कर रहा हूँ, इसलिए मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से ये रेकमेंड करता हूँ कि आप इसका यूज़ कीजिए और यहाँ पर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और इनकी जो यहाँ पर कस्टमर केयर सर्विस है वो भी बहुत बढ़िया है, आपको रिस्पॉन्स दिया जाता है और अगर आपकी कोई भी प्रॉब्लम हो तो आपको तुरंत सॉल्व उसका सोल्यूशन भी दिया जाएगा। तो जल्दी से अपना forex trading अकाउंट Exness पर ओपन कर लीजिए दोस्तों। और बाकी जो प्लेटफॉर्म है उन पर भरोसा नहीं किया जा सकता, कहीं बैन भी हो चुके हैं, तो आप सिर्फ Exness का ही यूज़ कीजिए। नेक्स्ट जो यहाँ पर डाटा आ रहा है वो आ रहा है सेवन पी एम पर और यूनाइटेड स्टेट्स का ये डाटा है। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट डाटा अब यहाँ पर सात बजे से शुरू हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले तो बिल्डिंग परमिट्स का ही डाटा आ रहा है और बिल्डिंग परमिट्स 1.467 पिछली बार था और इस बार ये नाइन फाइव मिलियन होने की उम्मीद है, तो बढ़ने की उम्मीद है। और सात बजे यही एक डाटा नहीं आना है, सात बजे तीन और डाटा आने हैं, मतलब टोटल चार डाटा आने हैं। एक तो डाटा ये बिल्डिंग परमिट का बताया, दूसरा यहाँ पे कोर ड्यूरेबल गुड्स का भी डाटा इसी टाइम आना है, कोर ड्यूरेबल गुड्स ऑर्डर का डाटा भी आना है। साथ ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो डाटा है जिसके ऊपर नज़र रहने वाली है वो है जीडीपी का डाटा, यूनाइटेड स्टेट की जीडीपी का डाटा, और इसका इम्पैक्ट जो है सिर्फ क्रूड क्रूड ऑयल और USOIL पर भी पड़ेगा, क्योंकि अगर यहाँ पे जीडीपी अच्छी आती है तो 4.9 से यहाँ पर 2 होने की उम्मीद है, घटने की उम्मीद है। अगर यहाँ पे जीडीपी जैसा कि फॉरकास्टेड है, ये फॉरकास्टेड बताया हुआ है, फॉरकास्ट में तो कहा गया है कि कम होगी, तो अगर ऐसा ही होता है तो क्रूड ऑयल और USOIL के लिए वो अच्छा नहीं होगा और क्रूड ऑयल और USOIL भी नीचे गिरेंगे। लेकिन अगर ये 4.9 से ज़्यादा आती है तो फिर अच्छा मूव हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा क्रूड ऑयल और USOIL में भी। तो आप इसके ऊपर ज़रूर नज़र रखिए। सात बजे आपको क्रूड ऑयल और USOIL में भी इसका मूव देखने को मिलेगा और साथ ही DXY के ऊपर तो पड़े, पड़ेगा ही, और बिल्कुल अपोजिट DXY के बिल्कुल अपोजिट EURUSD के ऊपर भी हमें देखने को मिलता है। नेक्स्ट जो यहाँ पर डाटा आ रहा है दोस्तों, वो यहाँ वो भी यहाँ पर इनिशियल जॉबलेस क्लेम का डाटा भी सात बजे ही आ रहा है, यूनाइटेड स्टेट्स का इनिशियल जॉबलेस क्लेम्स का डाटा। तो यहाँ पर जीडीपी का जो है इम्पैक्ट क्रूड ऑयल और USOIL के ऊपर पड़ेगा। बाकी ये जो चार डाटा है उनका इम्पैक्ट जो है DXY और EURUSD के ऊपर मिलता जुलता पड़ेगा, तो वो भी हम आपको अपडेशन दे देंगे टेलीग्राम चैनल पर, तो उसके बेसिस पर यहाँ पर आपको मूव देखने को मिलेंगे। और साथ ही जो नेक्स्ट यहाँ पर डाटा आ रहा है वो आ रहा है 8:30 पीएम पर, और 8:30 पीएम पर यूनाइटेड स्टेट्स का ही न्यू होम सेल्स का डाटा आ रहा है, और न्यू होम सेल्स 590 के से 645 के होने की उम्मीद है, यानी कि बढ़ने की उम्मीद है। तो ये चीज़ DXY को पॉजिटिव साइड की ओर को लेके जा सकती है, और जो EURUSD है वो नीचे की ओर को गिरेगा अगर ऐसा होता है तो, अगर ये इसी तरीके से आता है जैसा कि फॉरकास्टेड है तो। तो नेक्स्ट जो डाटा यहाँ पर अब आ रहा है वो नेचुरल गैस वालों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 9 पीएम पर ये डाटा आ रहा है नेचुरल गैस का, नेचुरल गैस स्टोरेज का डाटा, और यहाँ पर नेचुरल गैस के ऊपर और साथ ही XNGUSD के ऊपर इसका इम्पैक्ट पड़ने जा रहा है। Minus one fifty four billion cubic की पिछली बार था, अगर ये इससे ज़्यादा आता है तो इसका मतलब है कि स्टोरेज में बहुत ज़्यादा नेचुरल गैस है, और नेचुरल गैस स्टोरेज में बहुत ज़्यादा होने का मतलब ये होगा कि जो डिमांड है वो कम हुई है, इसलिए नेचुरल गैस और XNGUSD गिर सकते हैं उस केस में। लेकिन अगर यहाँ पर ये वन माइनस वन फिफ्टी फोर से कम आती है तो इसका मतलब है नेचुरल गैस की स्टोरेज बढ़ी हुई घटी हुई है। और घटती क्यों है? क्योंकि डिमांड जब बढ़ती है तो घटती है नेचुरल गैस की स्टोरेज, तो वो चीज़ पॉजिटिव होगी और उसकी वजह से ये ऊपर की ओर को जा सकते हैं। तो इस बेसिस पर आपका यहाँ पर ट्रेड बनेगा। तो इन सब के ऊपर नज़र रखिए और साथ ही अगर आपको वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then have a nice day, good bye and stay safe.